नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे GROUP D भर्ती के रिगार्डिंग। दोस्तों आप लोग थंबनेल में देख पा रहे होंगे, अभी अभी रेलवे ने जारी किया NOTICE, 200 प्लस GROUP D अभ्यर्थी को रेलवे ने नौकरी से बाहर निकाल दिया। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन रहे हैं। अभी अभी एक आरआरसी जोन ने NOTICE जारी किया है, जिसमें 200 प्लस अभ्यर्थियों को पैनल से बाहर कर दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को संपूर्ण जानकारी बताने वाला हूं कि किस कारण से इनको बाहर किया गया है, क्या ये सभी आरआरसी में ऐसा करेगा, संपूर्ण जानकारी बताने वाले हैं। अगर इससे पहले चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। दोस्तों ये रहा NOTICE, यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में ये NOTICE जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं 13/12/2023 यानी आज ही के डेट में NOTICE जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं RRC CR central railway के द्वारा ये NOTICE जारी किया गया है। ऊपर यहाँ पे देखते हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है centralise employment notification number RRC zero one दो हज़ार उन्नीस फॉर लेवल वन पोस्ट। तो दोस्तों लेवल वन यानी Rrc group D के लिए ये NOTICE जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं following two seventy nine CCA candidate empanelled in provisional part panel one issue अठारह तीन दो हज़ार तेईस were kept on hold due to not fulfilling the eligibility condition mention in para बारह point two of C A number R R C zero one दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों इन्होंने बताया है कि दो सौ नवासी सी सी ए कैंडिडेट थे जिनको यहाँ पे एलिजिबिलिटी फुलफिल नहीं करने के कारण जो अठारह तीन दो हज़ार तेईस को पैनल जारी किया गया था, यानी पैनल पार्ट वन जारी किया गया था, जिसमें उसको विथहेल्ड करके रखा गया, यानी होल्ड करके रखा गया था। वही दोस्तों आगे उन्होंने मेंशन किया है, देख सकते हैं since all two seventy nine candidates have appeared in A I T I exam after the cut off of date बारह चार दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों इन्होंने देख सकते हैं जो डेट कट ऑफ जारी किया गया था कि जो भी कैंडिडेट बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले ए I T I apprenticeship करे हुए हैं उनको यहाँ पे एलिजिबल माना जाएगा, लेकिन उन्होंने बात किया। यहाँ देख सकते हैं their names are deleted from the provisional part panel published on अठारह तीन दो हज़ार तेईस in term in para twelve point two of the C N number R R C zero one दो हज़ार उन्नीस। तो दोस्तों इन लोग को फाइनली आर आर सी के पारा नंबर ट्वेल्व पॉइंट टू के अनुसार यहाँ पे उन लोगों को फाइनली डिलीट कर दिया है। यानी दोस्तों इनके जो सर्टिफिकेट थे, जो आरआरसी की नोटिफिकेशन जारी किए थे उसके अनुसार नहीं था, जिसके कारण इनको यहाँ पे फाइनली डिलीट कर दिया गया है। यानी दोस्तों इनको पैनल से हटा दिया गया है। दोस्तों अभ्यर्थी सोच रहे होंगे, सोच सकते हैं मार्च में ही इनका पैनल आया था, आज लगभग नौ महीने हो चुके हैं और दोस्तों सोच रहे होंगे कि मेरा जॉब हो गया और ज्वाइनिंग के इंतजार कर रहे थे और फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं उनको बैड न्यूज मिली है और उनको सीधे पैनल से बाहर कर दिया गया है। दोस्तों आप लोग को बताना चाहूँगा, इससे पहले बहुत से आरआरसी जोन ने इसके रिगार्डिंग NOTICE जारी किए हैं और अभ्यर्थियों को सीधा पैनल से बाहर किया है। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पूरा अभ्यर्थियों को रोल नंबर दिया गया है और टोटल यहाँ पे देख सकते हैं 279 कैंडिडेट है। आगे नीचे मेंशन किया है, it may be noted that no correspondence will be entertained from above candidate in future in this regard. और दोस्तों ने साफ साफ कहा है कि भविष्य में इनके रिगार्डिंग कोई सुनवाई नहीं किया जाएगा। अगर वो आप कुछ पूछना चाहते हैं या कोई बात करना चाहते हैं इसके रिगार्डिंग तो कोई यहाँ पे रिस्पॉन्स उनको नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। यहाँ पे ये जो NOTICE है धीरे धीरे करके सभी आरआरसी जोन जारी करेगा, जिन जोन में जो सीसीए कैंडिडेट हैं और ये एलिजिबिलिटी को फिलफुल नहीं कर रहे हैं, यानी दोस्तों बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले अगर वो आईटी अप्रेंटिसशिप कंप्लीट नहीं किए हैं तो उनको सीधा पैनल से बाहर किया जाएगा। अगर दोस्तों कोई जोन ज्वाइनिंग भी दे दिया हो तो उनको नौकरी छोड़नी पड़ेगी। हालांकि अभी तक ऐसी आरआरसी कोई नहीं है जो इन लोगों को ज्वाइनिंग करवाया है, उनको विथहेल्ड करके ही रखा था और लगभग धीरे धीरे सारे जोन इनको बाहर कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप कोई भी फॉर्म भरते हैं तो एक बार नोटिफिकेशन को अच्छे से क्लियर होकर के पढ़ना चाहिए। देखिए इन दो सौ सेवेंटी नाइन दोस्तों देख सकते हैं इन्होंने प्रिपरेशन किया, इनको यहाँ पे दौड़ की, सारे फाइनल हो गए, उसके बाद देख रहे हैं इनको प्रोविजनल पैनल से बाहर किया गया, तो इनको बहुत ही बड़ी दुख होता है। इसलिए दोस्तों इससे पहले अगर हम एलिजिबल नहीं हैं तो जांच करके फॉर्म अप्लाई करें, अगर हम एलिजिबल नहीं हैं तो अप्लाई नहीं करें, एलिजिबल नहीं है तो अप्लाई नहीं करना अच्छा रहेगा, इससे अच्छा है दूसरे पेपर की तैयारी करें। तो दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।